kanpur में आज एक दुखद हादसा हुआ है। एक फैक्ट्री में आग लग गई, उसके बाद तीन लोगों की दुखद मृत्यु हो गई है। Chief fire officer Deepak Sharma ji हमारे साथ हैं, जो मौके पर पहुंचे, उनसे बात कर लेते हैं। दीपक जी, जब आप मौके पर पहुंचे थे, चूंकि आग काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही थी, क्या सीन था, क्या हो क्या रहा था?
देखिए, मैं आपको ब्रीफ में डिस्क्राइब करना चाहूँगा। फोर थर्टी के अराउंड साढ़े चार बजे सुबह हमारे कंट्रोल रूम में 112 के माध्यम से सूचना प्राप्त हुई कि एक गत्ते की फैक्ट्री में आग, प्रथम दृष्टया जो सूचना मिली गत्ते की फैक्ट्री में आग लग गई है। तो उस सूचना को देखते हुए, और उन्होंने ये भी बताया कि एक बड़ी fire है, तो उसको देखते हुए जो हमारे फायर स्टेशन फजलगंज के संसाधन थे, तीन गाड़ियाँ, बाकी कर्नलगंज और अपना मीरपुर और जाजमऊ, तो छः सात गाड़ियाँ मौके पे निकालनी उचित रहता है क्योंकि बाद में वापस कर दें उनको, बट थोड़ी सी निकाली कि जैसी गाड़ियाँ मौके पर पहुँची हमारी फजलगंज की, तो वहाँ बताया गया कि ग्राउंड फ्लोर पे और फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पे 10 से 12 लोग वहाँ पर ट्रैप हैं, फंसे हुए हैं। तो इसकी गंभीरता को देखते हुए fire फाइटिंग तत्काल शुरू की गई और बचाव कार्य हेतु, क्योंकि डेंस स्मोक रहता है, तो उसको देखते हुए पूरा जो हमारे ट्रेंड फायरमैन हैं, स्टाफ है, उनके द्वारा बीए सेट पहनकर जो अंदर पांच लोग थे, ग्राउंड फ्लोर पे पांच ही लोग थे, तो उनको ट्रैक करते हुए उनको बाहर निकाला गया और तत्काल प्रभाव से उनको एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल उपचार हेतु भेजा गया। और फिर सेकंड पार्ट में जो तुरंत ही, क्योंकि साइमल्टेनियसली एक ही साथ के ऑपरेशन से जो फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पे थे वो पांच लोग ट्रैप थे, तो क्योंकि रास्ते में थोड़ा दिक्कत था, धुआं ज़्यादा था, तो ग्राउंड फ्लोर से लेडर लगाई गई, लेडर लगा के दरवाज़ा तोड़ा गया, ग्रिल वगैरह निकाली गई और उन पांचों लोगों को सेफली निकाल के बाहर फ्रेश एयर में लाया गया। तो उनको पांच लोगों को सेफली एग्जीक्यूट किया गया पूरे उसको, और जो पांच लोग थे उनको अस्पताल भेजा गया उपचार।
अच्छा, ये बताइए कि बड़ा डेंस पॉपुलेटेड इलाका है, इस तरीके से फैक्ट्री चलाई जा रही थी, कितनी मुश्किलात हुए आप लोगों को रेस्क्यू करने में?
देखिए, सबसे बड़ा तो ये रहता है कि ये जो इस तरह के अनऑर्गेनाइज सेक्टर हैं, kanpur एक ओवरऑल डेंस पॉपुलेटेड एरिया है, काफ़ी इस तरह के छोटे कुटीर उद्योग रहते हैं, हर गली मोहल्ले में हो सकते हैं। तो इसमें दिक्कत सबसे बड़ी एक तो रोड की चौड़ाई भी रहती है और इनके नक्शे वगैरह अप्रूव्ड इस तरह से नहीं रहते हैं, जीने का, निकास मार्ग का, वेंटिलेशन के इश्यूज बहुत सारे रहते हैं। तीसरा ये जिस भी जो भी इनकी प्रा, सत्ता प्राधिकारी जो भी इनको लाइसेंस देते हैं, जो भी इनकी अथॉरिटीज़ हैं, जिस भी विभाग के अंतर्गत ये आते हैं, तो उनको ये सभी फायर सेफ्टी नॉर्म्स या विद्युत सुरक्षा जो इलेक्ट्रिसिटी नॉर्म्स हैं वो पूरे करने चाहिए, क्योंकि जब आप देख रहे होंगे इस घटना में प्रथम दृष्टि इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट का ही रीज़न है। तो विद्युत सुरक्षा को जो भी डिपार्टमेंट है कंसर्न, उनको भी अपना कंसर्न करना चाहिए कि ओरिजिन ऑफ fire उसके कारण हुआ है। बाकी विद्युत सुरक्षा रिलेटेड भी उनको इक्विपमेंट इंस्टॉलेशन वगैरह पूरे रखने चाहिए और जागरूकता वगैरह। और सबसे बड़ा एक प्रॉब्लम इसमें ये लगा कि क्योंकि रिहाइश एरिया है ओवरऑल, एक बसापत वाला एरिया है जिसमें रिहाइश के उसी मकान के अंदर इस तरह का जो उद्योग का संचालन अवैध इस तरह का प्रतीत हुआ वहाँ पे।
तो उसमें क्योंकि ये लोग वहीं पे सो जाते थे ऐसा लगा वहाँ पे, और वहीं पे खाना बनाते थे और वहीं पे कार्य करते थे, तो ये लग रहा है कि वो जो नीचे के ग्राउंड फ्लोर पे थे वो लोग सोए हुए थे, बाकी एक दो काम कर रहे होंगे और वो सोने के कारण वो नहीं निकल पाए होंगे थोड़ा सा, और वो निकल के इतना इन बिटवीन पहुंचे तो उनको रेस्क्यू करके अस्पताल भेजा गया।
कितने लोगों को आप लोगों ने रेस्क्यू किया था और क्या उस समय भी कोई तीन लोगों की जो मौत हुई है वो उनमें से कोई मृत भी मिला था?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। एक्चुअली जो देखिए प्रशासनिक तौर पे जो हमारा अग्निशमन विभाग का और जो पुलिस प्रशासन का जो कार्य होता है, तुरंत मौके पर जाकर बचाव कार्य करना और अग्निशमन कार्य जो भी करना है उसको एक सबसे बड़ा, जैसे मैंने बताया, डेंस पॉपुलेटेड एरिया है। डेंस पॉपुलेटेड में अगर आग को हम कन्फाइंड नहीं कर पाते तो कैजुअलिटीज़ की संभावना और नज़दीक में भी स्प्रेड होकर दिक्कत आ सकती है। और एक सबसे बड़ी इसमें चीज़ ये हुई कि एलपीजी सिलेंडर्स भी वहाँ पर लाइव में मिले तो उसको भी निकाला गया। अगर वो एक्सप्लोड होते तो एक बहुत बड़ी और दिक्कत हो सकती थी। तो बड़ा अच्छा ऑपरेशन है। आ, टोटल 10 लोग fire सर्विस और पुलिस टीम द्वारा इसमें रेस्क्यू किए गए, जो ग्राउंड फ्लोर से पाँच थे, जो पाँच थे उनमें से सभी को हॉस्पिटलाइज किया गया, उनका उपचार के लिए वहाँ आगे भेजे गए। और जो पांच लोग थे फर्स्ट और सेकंड फ्लोर से किए गए, इनको वहीं पे रख लिया गया था क्योंकि वो पूर्णतः कुशल थे, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं थी।
आगे इस तरीके के हादसे ना हो तो इसके लिए fire विभाग क्या करने जा रहा है अब?
देखिए, जिस तरह से आपका kanpur में पूरा डेंस पॉपुलेटेड है, इस तरह के छोटे उद्योग बड़ी मात्रा में हैं, लेकिन जैसा आपको जानकारी में है, पूरा जाग, जन जागरूकता अभियान हमारे द्वारा निरंतर रूप से चलाया जा रहा है पूरे जनपद में और निरंतर रूप से और चलाया जाएगा। इनके स्पेशल वर्कशॉप्स भी इस तरह से जो भी इनके कंसर्न सत्ता प्राधिकारी जो इनको लाइसेंस देते हैं उनके माध्यम से भी इनको कलेक्ट करके एक वर्कशॉप इस तरह से आगे ऑर्गेनाइज की जाएंगी।
तो दमकल विभाग की आज मुस्तैदी के चलते बड़ा हादसा ये कहा जा सकता है कि टल गया, लेकिन तीन लोगों की दुखद मृत्यु भी हुई है। दमकल विभाग का ये कहना भी है जो कंसर्न डिपार्टमेंट है वो पूरा और पूरा निरीक्षण करने के बाद ही इनकी इजाज़त दें, तो ऐसे रिहायशी इलाकों में इस तरीके की अवैध फैक्ट्रीज नहीं संचालित होंगी और ऐसी घटनाएं, दुखद घटनाएं भी सामने नहीं आएंगी। kanpur से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।